दर्शन करने की ख्रिपा करें नमस्कार विश्चित राज्य से विश्चित भारत अभियान आज हम मद्द प्रदेश के हमारे भाई बेहनों के साथ जुड रहे हैं लेकिन इस पर बात करने से पहले मैं डिंडोरी सड़क हाथ से पर अपना दुख्य वक्त करता हूँ इस हाथ से में जिन लोगों ने अपने परिजनों को खोया है मेरी संवेदनाए उनके साथ है जो लोग गायल है उनके उपचार की हर विवस्ता सरकार कर रही है दुख्य की इस गड़ी में मैं मद्द प्रदेश के लोगों के साथ हूँ साथियों इस समय MP की हर लोग सभा विदान सभा सीट पर विख्षित मद्द प्रदेश के संकल्प के साथ लाखों साथी जुड़े हैं बिते कुछ दिनों से देश के अलग-अलग राज्यों ने ऐसे ही विख्षित होने का संकल्प लिया है क्योंकि भारत तभी विख्षित होगा जब राज्य विख्षित होंगे आज इस संकल्प लियात्रा से मद्द प्रदेश जुड़ रहा है मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूँ साथियों कल से ही MP में नव दिन का विक्रम उत्सव शुरू हो वानवाला है यह हमारी गवरव शाली विरासत और वर्तमान के विकास का उत्सव है हमारी सरकार विरासत और विकास को कैसे एक साथ लेकर चलती है इसका प्रमा उज्जेन में लगी वैदिक गड़ी भी है बाबा महाकाल की नगरी कभी पुरी दुनिया के लिए काल गणना का केंद्र थी लेकिन उस महत्व को बुला दिया गया था अब हमने बिश्व की पहली विक्रमादित्य वैदिक गड़ी फिर से स्थापित की है ये सिर्फ अपने समर्द अतीत को उनह याद करने का सिर्फ आउसर भर हैसा नहीं है ये उस काल चक्रभी की भी साक्षी बनने वाली है जो भारत को विक्सित मनाएगा साथियों आज MP की सभी लोगसभाज सीटों को एक साथ लगभग सत्रा हजार करोड रुपिय की विकास परियोजना मिली है इनमें पेजल और सिच्चाई की परियोजनाए है इनमें बिजली, सडक, रेल, खेल परिसर, सामुदाई सभागार और अन्य उद्योगों में जुड़े प्रोजेक्स है कुछ दिन पहले ही MPK 30 से अधिक रेल्वे स्टेशनों के आधुनी करण पर भी काम शुरू हुआ है भाजपा की डबल इंजिन सरकार ऐसे ही डबल स्पीर से विकास कर रही है ये परियोजनाए MPK लोगों का जीवन आसाम बनाएगी यहां निवेश और नोक्रियों के नए अवसर बनाएगी इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई साथियों आज चारों तरफ एक ही बात सुनाई देती है अपकी बार चार सो पार पहली बार ऐसा हुआ है जब जनता ने खुद अपनी प्रिय सरकार की वापसी के लिए ऐसा नारा बुलंद कर दिया है ये नारा बीजेपी ने नहीं बल्कि देश की जनता जनारदन का दिया हुआ है मोदी की गारेंटी पर देश का इतना विश्वास भाव विभोर करने वाला है लेकिन साथियों हमारे लिए ये सिर्फ तीसरी बार सरकार बनाने का सिर्फ लक्ष है ऐसा नहीं है हम तीसरी बार में देश को तीसरी बड़ी आर्थिक महाशक्ती बनाने के लिए चुनाव में उतर रहे हैं हमारे लिए सरकार बनाना अंतिम लक्ष नहीं है हमारे लिए सरकार बनाना देश बनाने का माध्यम है यही हम मध्य परदेश में भी देख रहे हैं बीते दो दसक से निरंतर आप हमें अवसर दे रहे हैं आज भी विकास के लिए कितनी उमंग कितना उत्सा है यह आपने नई सरकार के बीते कुछ महिनों में देखा है और अभी मैं मेरे सामने स्क्रीन पर देख रहा हूँ लोग ही लोग नज़रा रहे हैं वीडियो कॉन्फरनस पर कारकम हो और पंदरा लाग से जादा लोग जुड़े हो दोसों से अधिक स्थानों पर जुड़े हो यह घटना सामान यह नहीं है और मैं मेरी आखों से यहाँ सामने देख रहा हूँ कितना उत्सा है कितना उमंग है कितना जोस दिखाई दे रहा है मैं फिर एक बार मद्दप्रदेश के भाईयों के इस प्यार को नमन करता हूँ आपके इस आशिरवात को प्रणाम करता हूँ साथियों विक्षित मद्दप्रदेश के निर्माण के लिए डबल इंजिन सरकार, खेती, उद्द्योग और टुरिजम इन तीनों पर बहुत बल दे रही है आज मान नर्वदा वहाँ पर बन रही तीन जल परियोजनाओं का भूमी पुजन हुआ है इन परियोजनाओं से आदिवासिक शेत्रों में सीचाई के साथ साथ पेजल की समस्या का भी समाधान होगा सीचाई के एक छेत्र में, मद्द प्रदेश में हम एक नई क्रांती होते देख रहे हैं केन बेतवा लिंक परियोजना से मुंदेल खन के लाखों परिवारों का जीवन बदलने वाला है जब किसान के खेत तक पानी पहुंता है तो इससे बड़ी सेवा उसकी क्या हो सकती है भाजपा सरकार और कॉंग्रेस की सरकार के बीच का क्या अंतर होता है इसका उधारन सिंचाई योजना भी है 2014 से पहले के दस वर्सों में देश में लगभग 40 लाग हैक्टर भूमी को सुक्स्म सिंचाई के दाइरे में लाया गया था लेकिन बीते दस वर्स के हमारे सेवाकाल में इसका दो गुना यानि लगभग 90 लाग हैक्टर खेती को सुक्स्म सिंचाई से जोड़ा गया है ये दिखाता है कि भाजपा सरकार की प्राथमित्ता क्या है ये दिखाता है कि भाजपा सरकार यानि गती भी प्रगती भी साथियों छोटे किसानों की एक और बड़ी परेशानी गोदाम की कमी की रही है इसके कारण छोटे किसानों को ओने पोने दाम पर अपनी उपज मजबूरी में बेचनी पड़ती थी अब हम भंडारन से जुड़ी दुनिया की सबसे बड़ी योजना पर काम कर रहे हैं आने वाले वर्षों में देश में हजांगरों की संख्या में बड़े गोदाम बनाए जाएंगे इससे साथ सो लाख मेट्रिक टन अनाज के भंडारन की ववस्ता देश में बनेगी इस पर सरकार सवा लाख करोड रुपिय से जादा खर्च करने जा रही है साथियों हमारी सरकार गाउं को आप मंदिर भर बनाने पर बहुत बल दे रही है इसके लिए सहकारिता का विस्तार किया जा रहा है अभी तक हम दूद और गन्ने के ख्षेतर में सहकारिता के लाब देख रहे हैं भाजपा सरकार अनाज फल सबजी मचली ऐसे हर सेक्टर में सहकारिता पर बल दे रही है इसके लिए लाखो गावों में सहकारी समित्यों का सहकारी संस्थानों का गठन किया जा रहा है कोशिश यही है कि खेती हो पशुपालन हो मदुमक्खी पालन हो मुर्गी पालन हो मचली पालन हो हर प्रकार से गाव की आए बढ़े साथियों गाव के विकास में अतीत में एक और बहुत बड़ी समच्चा रही है गाव की जमीन हो गाव की प्रापर्टी हो उसको लेकर अनेक विवाद रहते थे गाव वालों को जमीन से जुड़े छोटे छोटे काम के लिए परसीलों के चक्कर काटने पड़ते थे अब ऐसी समस्याओं को हमारी डबल एंजिन के सरकार पी-एम स्वामित्व योजना के जरिये साइस हमाधान निकाल रही है और मद्द प्रदेश तो स्वामित्व योजना के तहट बहुत अच्छा काम कर रहा है मद्द प्रदेश में सत्प्रतिशत गाउं का ड्रोन से सर्वे किया जा चुका है अभी तक बीस लाख से अधीत स्वामित्व कार दिये जा चुके हैं इस जो गाउं के घरों के कानूनी दस्तावेज मिल रहे हैं इससे गरीब कई तरह के विवादों से बचेगा गरीब को हर मुसिबत से बचाना ही तो मोधी की गारंटी है आज मद्द प्रदेश के सभी 55 जीलों में साइबर तहसिल कारकम का भी विस्तार किया जा रहा है अम नामान तरण रजिस्ट्री से जुड़े मामलों का समाधान डीजिटल माध्यम से ही हो जाएगा इससे भी ग्रामीर परिवारों का समय भी बचेगा और खर्च भी बचेगा साथियों मद्द प्रदेश के नवजवान चाहते हैं कि MP देश के अग्रणी अउद्योगी राज्यों में से एक बने मैं MP के हर नवजवान को विशेश रुप से फर्स्ट टाइम बोटर को कहूंगा कि आपके लिए बीजेपी सरकार नए आउसर बनाने में कोई कसर बाकी नहीं रख रही आपके सपने ही मोदी का संकल्प है मद्यप्रदेश आत्म निर्भर भारत का मेक इन इंडिया का एक मजबुत स्थंब बनेगा मुरेना के सितापूर में मेघा लेधर एंड फुट्वेर क्लस्टर इंदोर में रेडिमेट गार्मेंट इंडिस्ट्री के लिए पार्क मन्सोर के इंडिस्टियल पार्क का विस्तार धार इंडिस्टियल पार्क का नया निर्मान ये सब कुछ इसी दिशा में उठाए जा रहे कदम है कॉंग्रेस की सरकारों ने तो मैनुफेक्चरिंग की हमारी पारंपरिक ताकत को भी बरबात कर दिया सा हमारे हाँ खिलोना बनाने की कितनी बड़ी प्रमपरा रही है लेकिन स्थिती ये थी कि कुछ साल पहले तक हमारे बाजार और हमारे गर विदेशी खिलोनों से ही फड़े पड़े थे हमने देश में खिलोना बनाने वाले अपने पारंपरिक साथियों को विश्व कर्मा परिवारों को मदद दी आज विदेशों से खिलोनों का आयात बहुत कम हो गया है बलकि जितने खिलोने हम आयात करते थे उससे जादा खिलोने आज निर्यात कर रहे हैं हमारे बुधनी के खिलोना बनाने वाले साथियों के लिए भी अनेक अवसर बनने वाले हैं आज बुधनी में जिन सुविधाओं पर काम शुरू हुआ है उससे खिलोना निर्मान को बल मिलेगा भाई और भेनों जिनको कोई नहीं पूछता उनको मोदी पूछता है देश में ऐसे पानपारिक काम से जुड़े साथियों की मेहनत का प्रचार करने का जिम्मा भी अब मोदी ने उठा लिया है मैं देश दुनिया में आपकी कला आपके कौशल का प्रचार कर रहा हूँ और करता रहूँगा जब मैं विदेशी अतित्यों को कुटीर उद्योग में बने सामान उपहार के रुप में देता हूँ तो आपका भी प्रचार करने का पूरा प्रयास करता हूँ जब मैं लोकल के लिए वोकल होने के बात करता हूँ तो आपके उजवल भविश्य के लिए घर घर एक प्रकारते बात पहुँचाता हूँ साथियों, बीते दस वर्सों में, पूरे विश्व में, भारत की साख बहुत अधिक बड़ी है आज दुनिया के देश भारत के साथ दोस्ती करना पसंद करते हैं कोई भी भारतिय आज विदेश जाता है, तो उसको बहुत सम्मान मिलता है भारत की इस बड़ी हुई साख का चीध हाला निवेश में होता है, परियटन में होता है आज अधिक से अधिक लोग भारत आना चाहते हैं भारत आएंगे तो MP आना तो बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि MP तो अजब है, MP तो गजब है पिछले कुछ वर्षों में उंकारेश्वर और ममलेश्वर में सुरत धालों के संख्या में भारी बड़ोत्री हुई है उंकारेश्वर आदीगुरु संकराचारी के सुरुति में विच्षित किये जा रहे एक आत्म धाम के निर्मान में ये संख्या और बढ़ेगी उज्जेन में दोजार अठाईस में सिहस्तक कुम्बभी होने वाला है इंदोर के इच्छापूर से उंकारेश्वर तक फोर लेन सडक के बनने से स्रत धालों को और सुविदा होगी आज जिन रेल परियोजनों का उद्गाटन हुआ है उससे भी मद्यप्रदेश की कनेक्टिविटी और ससक्त होगी जब कनेक्टिविटी बहतर होती है तो खेती हो परियाटन हो या फिर उद्ध्योग हर किसी को लाब होता है साथियों बीते दस वर्स में हमारी नारी शक्ति के उत्थान के रहे है मोदी की गारंटी थी कि माताओं बेहनों के जीवन से हर असुविधा हर कष्थ को दूर करने का इमानदार प्रयास करूँगा यह गारंटी मैंने पूरी इमानदारी से पूरा करने का प्रयास किया है लेकिन आने वाले पाँच वर्ष हमारी बेहनों बेटियों के अभुद पुर्व स्वसक्ति करन के होंगे आने वाले पाँच वर्षों में हर गाउं में अनेक लगपती दीदियां बनेगी आने वाले पाँच वर्षों में गाउं की बेहने नमो ड्रोन दीदियां बनकर खेती में नई क्रांती का आधार बनेगी आने वाले पाँच वर्षों में बेहनों की आर्थिक स्थिति में अभुद पुर्वत सुधार आएगा हाल में एक रिपोर्ट आई है इसके मताबिक, बीते दस वर्सों में गरीब कन्लियाट के लिए जो काम हुए है उससे गाउं के गरीब परिवारों की आए तेजी से बड़ रही है रिपोर्ट के मताबिक, शहरों के मकाबले गाउं में आए जादा तेजी से बढ़ रही है बीते दस वर्सों में पचीस करोड देशवासी गरीबी से भार आए है यानि बीजेपी सरकार सही दिशा में काम कर रही है मुझे विश्वास है कि मद्द्देश ऐसे ही तेजी से विकास की नई उचाई प्राप्त करता रहेगा एक बार फिर आप सभी को विकास कारियों की बहुत बहुत बधाई देता हूँ और आज आप इतनी बड़ी तादाद में वीडियो कॉन्फरंस वाले कारिकम में आए आपने नया इतिहास बना दिया है मैं आप सब भाई बहनों का रदय से धन्यवाद करता हूँ धन्यवाद